भगवान सीरी किर्शन का जन्माश्टमी महुत्सव सनिवार को सा जहापुर समी तैसील वो ग्रामिनों छेतर मंदिरों में धूमधाम से मनाया गया। लड़ु गोपाल को जुला जुलाने के लिए हजारों की तादाद में लोग मंदिरों में पहुंचे और इलेक्ट्रोनिक जहांकिया और खुद बच्चे भगवान किर्शन के रूप में सजे जहांकियों में शामिल हुए। भगतों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए मंदिर कमेटी की तरफ से भी विशेश परकार के इंतिजाम किये गए थे। जहर के बाबा विशुनात मंदिर में भी धूमधाम से मनाई जन्माश्ट हुई। किसान ने मक्का के खेट में जानवरों से बचने के लिए बांदा था विदूत करण। तब ही किसान की मोत हो गई। जानकारी होते ही परिवार में कोहरा मच गया मौके पर पहुंची पुलिस। जिले के जितने भी पेट्रोल पंप हैं उनके कुछ मानक के आधार पर चेकिंग कराए। मानने मुख्यमंतरी योगी अधितियनाथ जी ने जिला अधिकारियों की मिटिंग ली जिसमें बताया था कि हर पेट्रोल पंप पर पुरुष महिला के लिए ट्वाइलेट हवा की फैसलिटी होनी चाहिए। इसके बाद पेट्रोल पंपों को रिटेलर के नोटिस भी दिये गए थे। उसकी डेट खतम होने के बाद जनपद में कुछ ऐसे पेट्रोल पंप निकले जिन्हों ने इसका अनुपालन नहीं किया। जनपद के जितने भी पेट्रोल पंप्स हैं उनकी कुछ मानकों पे चेकिंग कराई गई थी। उसमें निर्देश दिया थे गया कि हर पेट्रोल पंप पर पुरुष और महिला के लिए टौलेट की फैसलिटी, पानी की फैसलिटी, फस्टेट बॉक्स की फैसलिटी, हवा क पेट्रोल पंप्स को पहले नोटिस दिया गया और उसके बाद उनको अफगर भी कराया गया। सालोन के थाना चोकी पिरोन के नौ निर्मित भावन का लोकरपन कर चोकी का परागरन वेवरक्षार ओपन किया गया। मुरादबाद के मुणड़ा पांड़े छेतर में भादसाना हवाई पट्टी के ठीक सामने गुलाम नबी का सेलर लगा है। जिसमें चोरों ने कमूल लगाकर हजारों रूपियों की चोरी के वारदात को अंजाम दिया है। वहीं गुलाम नबी का कहना है कि रामपूर रोड के किनारे हवाई पट्टी के ठीक सामने मेरा धान सेलर है। जिसमें चोरों ने कमूल लगाकर मोटर साइकल वे अन्य सामान लेकर मोके से चोड़ फराग हो गए। पुलिस के बावजूद भी चोरों का पुलिस को जराब भी भे नहीं है। और चोरों के होसले इतने बुलंद होते जा रहे हैं कि घरों में घुसकर घरवालों के उपर असला लगाकर उन्हीं के नजरों के सामने ही। जी हाँ एक मामला ऐसा ही तामबोर थाने के पांडे पुरुआ के देखने को मिला है। पुछ बदमासु ने दूसरों की छत के माद्यम से घर में घुसे और घरवालों के उपर असला लगाकर घरवालों की नजरों के सामने ही तकरीबन चार लाख रुपे के माल पर हाथ साफ कर दिया। आओ का को यह सब है काने है किसमें पड़ता है तम अबहल क्षयाया धीगात में रगता इसके आपर अन्यवी क्या πरुसा ट्रम्वा है T बता हुआ है जो अब किये हो गाइए जेवर कितने की हो गई है कितने एक फोगा मानके चलिया बज्येक राच जोगी सवाव लाग करा सवाव लाग करा सवाव लाग करा सामान गया है और रुपिय कितने गया है वहीं खबरों में बात करते हैं रामपूर के शाहबाद के जहां भुर्शी के गाउं ओमपाल ने अपनी बेटी नारायन देवी का रिष्टा मोतिराम के लड़के से किया था जो नवीन गंज का रहने वाला है शादी को लगबग साथ साल हो गए है नारायन देवी के पास एक बेटी भी है नारायन देवी का कहना है कि मुझे लड़का मारता और पीटता था केई बार पुलिस से शिकायत भी की लेकिन पुलिस मेरी सुनने को ही तैयार नहीं है मैं दरदर की ठोकरे खानों को हूँ मजबूर कि अधिन पी तम किता है वो मारते हैं दाली पी गए मिट्टी भी तील छिरिकते हैं मैं अपनी जान बचाई अपनी पीर आई तो पीर से भी अलेके चार पांच आदमी ओकता हैं गाड़ी में खहच के ले गए तो घाम बारों ने लिकारी में अब ते लड़की को कहते हैं कि एलड़की मेरी न ciao मै किसकी लगे कर आई एलड़की इसकी न इसकी न चलको सिए को मेरे भरवारा एंप और तो स्याना हिंसा मामले में जेल में बंच शे आरोपियों को जेल से जमानत पर आकर रिहाई मिल ही गई खास बात यह कि जेल से छूटने के बाद सभी छे आरोपियों को फूल माला पहना कर सवागत किया गया दुए तस्वीर सोशल मेडिया पर भी वाइरल हो रही है आज थाना अध्यक्स पंकज कुमार सिंग एसाई विकास सिंग ने छेतर के सभी तहजियादारों को थाने में बुलाया और आने वाले दोनों 19 को महर्रम मनाने को कहा और जलूस में पुलिस सुरक्सा देने की बात कही फिरोजबाद एक महिला मुलकी देवी की गला रेत कर उसके ही पती ने उसकी हत्या कर दी थी उस मामले में थाना लाइन पार S.H.O. ने आज महिला के पती को गिरफतार कर दिया है वहीं इस संबंद में S.P.C.T. काराले पर प्रेस वारता के दोरान S.P.C.T. परलब परताब सिंग ने बताया कि धाना लाइन पार S.H.O. को मुखबिर की सूचना मिली थी कि जिस वैक्ते ने अपनी पत्रिनी को गला रेत कर हत्या की थी वह कहीं जाने की फिराग में रेलवे इस्टेशन पर खड़ा है मौके पर पहुंचे S.H.O. संजे सिंग की टीम ने उसको गिरफतार कर दिया है देखिए आपकी जानकरन में लाना चाहूंगा दो दिन पूर रात्री की समय सूचना आया थी जिसमें एक मरीला की हत्या करके उसकी लाश को नदी में फेगनी की बात आया थी इस सूचना पर पुलिस ने रेट किया स्पॉर्ट को तो डेट बोडी मौके से पास के खेतम मिली थी और ये संग्यान में आया कि इसके पती के दोरा इसका मड़ कर दिया गया है और वो बोडी को डिस्पोज़ आफ़ न चाहते थे सूचना पर पुलिस के दोरा किये कारवई में डेट बोडी को छोड़कर के भाग गए डेट बोडी को रिकवर किया गया जब मुवाने किया गया तो ये पता चला कि किसी शार पेजिट वेपन से इसकी हत्या की गई है इस सुचना पर पुलिस ने कारवई करी एस सो संजर सिंग और उनके साथी सबनिस्पेक्टर छटपाल सिंग ने इस पर अच्छा काम किया और आज प्राते काल में रेलवी स्टेशन से जो महिला मरतक थी इसका पती पुश्पेंद्र एलियास फक्पू सवालियर नगर निगम सीमा चेतर में घरों का विवात थमने का नाम नहीं ले रहा है जहां आए दिन नगर निगम के अधिकारियों पर भरस्टाचार के आरोप लगते रहें वही सनिवार के दिन नगर निगम की सीमा चेतर में सीटी सेंटर इस ती बड़े भवनों पर नगर निगम की बड़ी कारवाही देखनों को मिले है तोड़ फूर की है इसमें क्या था इसमें इस रोट पर अभी अपने आपने देखा होगा कि तलगरों में पार्शिक तूप कराई थी अवेद निर्मान अटायत है उसके बाद भी देखा गया कि कमर्शियल जो तल रहा है उसके बाहर गारियां खली रही है लोग तलगरों मे करवाई आप देख रहे हैं इनको आवासी शुक्रेटी दी थी और शॉप्स वगरा बना दी इन तो इससे भी पूरा जाम बना रहता है तो इसके तहत वो निशक्टर को निकाल कर इंको आवासी का अत्यायत दी गई है और यहां कारवाई पहले भी हुई थी कुछ तुस त पढ़े हैं सागर्जी लेकर रहली में खनन माफियाओं के दवारा पहाड को खोदकर बड़े पेमाने पर औवेद रूप से शासन के राजशाओं की हानी पहुचाई जा रही है बुंदेला पंचाइट छेतर में फेले गदा पहाड की खनन माफियाओं के दवारा दोनों टेक्टरों के दवारा खुले आवेद गुरं का परिवाहन किया जा रहा है परन्तु ना तो इनके दवारा कोई कारवाही की जा रही है ना ही इस संबंद में अधिकारियों के इसके सूचना दी जा रही है यह सर काचिवी परियों और शागोनी मुंदेलावें पहाड पर अवेद उत्खनन करके मुरम निकाली जा रही है है आपके जानकारी है यह मेरी जानकारी है और सूचना मुझे मिली है इसके पूर्द भी मुझे सूचना मिले थी आज रामपूर में विकास प्रहादेकरण और सुचना विभाग की स्यूच टीम ने मिलकर एक अस्पताल पर च्छा पेमार कारवाही की इस अस्पताल का ना तो रामपूर विकास प्रहादेकरण में मानवची तिर पास था और ना ही इस बिल्डिंग में जो अस्पताल चल रहा था उसका सवास्तेवी भाग में कोई रिजिस्टेशन था बारहाल दोनों विभागों की टीम इनों मिलकर इस अस्पताल के सीज कर दिया जिस से और भी अस्पतालों में हड़कम मच गया है यह सीजी मस्टेट द्वारा अब्दर कराए गया यह नियू पोर्टिस नाम का अस्पताल यहाँ पर अबैद रूप से संचालित हो रहा है रहा है? रही करें बद्गेट रहा है